आपको लॉन्ग रेंज और शॉर्ट रेंज में हेडशॉट मारना सीखना है।
अरे हाँ भाई हाँ।
आज के इस वीडियो में मैं आपको रियल वन टैप ट्रिक बताने वाला हूँ। वो ट्रिक का यूज करके आप लॉन्ग रेंज और शॉर्ट रेंज में आसानी से हेडशॉट मार पाओगे। आपके पास कौन सी भी गन हो, आप सामने वाले बंदे को मारने के लिए जाओगे, ओनली रेड नंबर ही हेडशॉट पड़ेगा। आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हो तो आपको दूसरी वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। वीडियो के लास्ट में के वीडियो के बीच में मैं आपको ऐसी मिस्टेक बताने वाला हूँ, वो मिस्टेक के कारण आपके हेडशॉट नहीं लगते।
जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप?
चलो वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले इस वीडियो में 50 लाइक का टारगेट कंप्लीट करा देना। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ आपको सेटिंग में क्या करना है। एम को आपको डिफॉल्ट रखना है। आप डिफॉल्ट रखोगे तभी आपका एम सामने वाले बंदे के हेड पे लॉक होगा। उसके बाद आता है क्विट वेपन स्विच बटन को ऑन कर देना। बड़े बड़े यूट्यूबर सब यही यूज करते हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा। मैं आपको दो headshot trick बताऊंगा। पहले आपका एम रेड हो तब आपको किस तरह ड्रैग करना है और व्हाइट हो तब आपको किस तरह ड्रैग करना है। देखो आपका एम रेड हो तब आपको इस तरह ड्रैग करना है फायर बटन से। देखो मैं ऐसे हेडशॉट मारता हूँ। अब मैं आपको दूसरी ट्रिक बताता हूँ। आप व्हाइट एम रखकर भी हेडशॉट मार सकते हो। आपको इस एम को व्हाइट रखकर ऐसे ड्रैग करना है जैसे मैं ड्रैग कर रहा हूँ ऐसे। जोर से ड्रैग नहीं करना है, नकर एम आपका आसमान में चला जाएगा। आपको लॉन्ग रेंज में ऐसा ही करना है जैसा मैंने कहा इस तरह। शॉर्ट रेंज में आपको एम को एनिमी से दूर रखकर ड्रैग करना है। मैंने जिस तरह बताया आपको शॉर्ट रेंज में और लॉन्ग रेंज में इस तरह आपको ट्रेनिंग ग्राउंड में प्रैक्टिस करना है। उसके बाद में आपको सेंसिटिविटी में जनरल और रेड डॉट को दोनों को 100 कर देना है। हेडशॉट मारने में रेड डॉट और जनरल का ही यूज होता है। अगली ट्रिक बताओ उसके पहले वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं जब वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आएगी। पहले आपको जंप करना है, बाद में आपको फायर करना है और गन को स्विच कर देना है। ऐसा करने से आपके हेडशॉट परफेक्ट लगेंगे, क्योंकि बड़े बड़े यूट्यूबर ऐसे ही वन टैप मारते हैं। आप ट्रेनिंग ग्राउंड में प्रैक्टिस करोगे तो आप भी हेडशॉट मार पाओगे। जो मैं कह रहा था ना कि वीडियो के एंड में के बीच में बताऊंगा कि आप मिस्टेक करते हो, वो मिस्टेक है फायर बटन की साइज, क्योंकि आप फायर बटन की साइज बार बार चेंज करते हो, इसीलिए आप हेडशॉट नहीं मार पाते हो। मैं आपको बेस्ट फायर बटन की साइज बताऊंगा। आपको फायर बटन की साइज 16 के 17 के बीच में रखनी है। मैं तो फायर बटन की साइज 70 रखता हूँ। चलो भाई लोग वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को एक लाइक कर देना। आपको BR rank में मास्टर के ग्रैंड मास्टर जाना है, CS rank में हेडिंग प्लेस को देखना है तो आप दोनों वीडियो में से एक वीडियो को क्लिक कर सकते हो। अगली वीडियो में मिलते हैं। Good bye.